आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सबसे आगे।
लोकसभा चुनाव में सपा को छोड़कर किसी अन्य राजनीतिक दल ने अभी अपने पत्ते नहीं खोले हैं, लेकिन कहा किसके सामने बड़ी चुनौती है, इस पर मंथन होने लगा है। बदायूं संसदीय सीट में बिसौली, बिल्सी, सहसवान, बदायूं और गुन्नौर विधानसभाएं हैं। विधानसभा चुनाव में इनमें तीन सीटों पर सपा जीती थी, जबकि दो सीटों पर भाजपा ने जीत दर्ज की। लोकसभा चुनाव में स्थिति में बदलाव आ चुके हैं, चुनौतियां दोनों दलों के सामने होंगी। संसदीय सीट की राजनीतिक स्थिति का जानने के लिए 2019 के लोकसभा चुनाव परिणाम पर नजर डालते हैं। दस लाख इक्यासी हजार चार सौ चौहत्तर वोट पड़े थे, उनमें से आठ हजार छह सौ नौ लोगों ने नोटा पर बटन दबाया था, जबकि तीन सौ तिरसठ वोट निरस्त हुए थे। अब विधानसभा वार वोटों की बात करें तो बिसौली में भाजपा को एक लाख ग्यारह हजार छह सौ छियासी, जबकि सपा को एक लाख छह हजार चार सौ पिचासी और कांग्रेस को छह हजार सात सौ ग्यारह वोट मिले थे। विधानसभा चुनाव में यहाँ से सपा के आशुतोष मौर्य विधायक चुने गए थे। इनकी वजह से यहाँ सपा की स्थिति मजबूत रही है, लेकिन पिछले दिनों राज्यसभा चुनाव के दौरान ये भाजपा खेमे में आ गए थे, इसलिए सपा को यहाँ मुश्किल आ सकती है। सहसवान की बात करें तो यहाँ से सपा के ब्रजेश यादव विधायक हैं। इस क्षेत्र में भाजपा को पचानवे हजार तिरानवे वोट, जबकि सपा को एक लाख नौ हजार आठ सौ तिहत्तर वोट, जबकि कांग्रेस को इक्कीस हजार एक सौ अट्ठानवे वोट मिले थे। बिलसी विधानसभा क्षेत्र में भाजपा के हरीश शाक्य विधायक हैं। यहाँ भाजपा को एक लाख तीन हजार एक सौ इक्यानवे वोट मिले थे, सपा को उन्यासी हजार सात सौ इक्यावन, जबकि कांग्रेस को नौ हजार एक सौ नब्बे वोट मिले थे। बदायूं विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के महेश चंद्र गुप्ता विधायक हैं। यहाँ भाजपा को एक लाख तीन हजार आठ सौ बयालीस और सपा को नवासी हजार छह सौ इक्यानवे और कांग्रेस को नौ हजार छह सौ अट्ठानवे वोट हासिल हुए थे। अब पांचवें विधानसभा क्षेत्र गुन्नौर की बात करें, ये संभल जिले का हिस्सा है। यहाँ सपा की राम खिलाड़ी यादव विधायक हैं। पिछले चुनाव में भाजपा को यहाँ छियानवे हजार पाँच सौ इकतीस, जबकि सपा को एक लाख छह हजार एक सौ उनसठ वोट मिले थे, जबकि कांग्रेस को पाँच हजार निन्यानवे वोट मिले थे। सपा के संस्थापक मुलायम सिंह यादव यहीं से विधायक निर्वाचित होकर मुख्यमंत्री बने थे। यादव बाहुल्य इस विधानसभा क्षेत्र में भाजपा को कड़ी चुनौती मिल सकती है। पिछले चुनाव में सपा और बसपा में गठबंधन हुआ था, इसलिए बसपा ने उम्मीदवार नहीं उतारा था।
आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सबसे आगे।